Hello students, I am Sakshi Tiwari. मैं आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल ग्रेट ONLINE ACADEMY में। सबसे पहले rpf एग्जाम क्या होता है, तो ये जो होता है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के लिए होता है। मतलब रेलवे में जो हमारी पुलिस फोर्स होती है ना, उसके लिए ये एग्जाम होता है और इसके लिए रेलवे इसके लिए एग्जाम कंडक्ट कराता है। जैसे कि वो एनटीपीसी का एग्जाम कराता है आरआरबी के थ्रू डी और सी ग्रुप्स की भर्ती के लिए, सेम वो ऐसे इनके लिए कराता है। और ये एक बहुत रेगुलर भी वैकेंसीज आती थी, हर साल आती थी या साल में दो, मतलब एक दो साल में एक बार आती थी, ये हमेशा आती थी। इसका 2018 में आना था, लेकिन पता नहीं क्या हुआ उस चेंजेस के बाद ये अभी तक 2018 के बाद से ये वैकेंसी आई नहीं है। तो उसके बाद यदि हम कैलकुलेट भी करते हैं तो 2020 में आना चाहिए। अब जैसे भी हम सबको पता है कि 2020 में पैंडेमिक था, कोविड नाइनटीन के कारण किसी भी एग्जाम में ऐसे भर्ती आई नहीं। अब जब उसमें भर्ती नहीं आई तो उसके बाद इसको 21 या 22 में आना चाहिए, 21 में भी नहीं आई तो 22 जो ईयर है ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है सारे एग्जाम्स के लिए, क्योंकि 22 और 23 में वैकेंसीज आने वाली है। अभी पिछले 2-3 साल में, 3 साल में कहीं भी वैकेंसीज नहीं आई हुई है, अब जो भी है वो वैकेंसीज आएँगी। तो अब इसमें मैं बात करने वाली हूँ कि क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, अपडेट कब तक आने वाला है। तो इसको जैसे हम कर सकते हैं कि जुलाई अगस्त ऐसे कभी भी, क्योंकि मैंने एक चीज नोटिस करी इस एग्जाम के बारे में कि जो डेट मांगते हैं ना, जो एज रिलैक्सेशन डेट होती है, इसको वो जुलाई कैलकुलेट करते हैं, तो दैट मीन्स इनकी जो भर्ती आएगी वो जुलाई के लगभग ही आएगी। क्योंकि मैंने बहुत सारे एग्जाम्स में देखा कि जो एग्जाम डेट मतलब एज रिलैक्सेशन और आपका अपर एज लिमिट का जो कट ऑफ होता है वो जुलाई के बेसिस में रख के किया जाता है कि 1 जुलाई और पर्टिकुलर सन को आपको इतना होना चाहिए तो आप इस चीज के लिए एलिजिबल हो, ऐसे होने वाला है। अब मैं आपको और आगे की बात कर बताती हूँ। सबसे पहले कि इसमें क्या होगा कि किस पोस्ट में कितनी आएगी। जैसे कि हमने हमेशा देखा हुआ है कि जो कांस्टेबल पोस्ट होता है, कांस्टेबल में ज्यादा वैकेंसीज होती है एज कंपेयर टू एसआई में। तो ऐसा, ऐसा एक्सपेक्टेड है कि जो कांस्टेबल होगा ना उसमें 10,000 प्लस वैकेंसीज होगी और जो एसआई वाली पोस्ट होगी उसमें 2700 प्लस वैकेंसीज होने वाली है। ये तो कंफर्म होने वाला है। तो कुछ लोग ऐसे बात करेंगे कि इक्कीस हजार भी हो सकती है टोटल, कुछ लोग बात करेंगे 15,000 भी हो सकती हैं, लेकिन मैं आपको एक आइडिया दूँगी कि जो आपके पास कांस्टेबल में होगी वो 10,000 प्लस होंगी और जो आपकी एसआई में होंगी वो 2500 और 3000 के बीच में होने वाली है। ऐसे वैकेंसीज होने वाली है। अब इसमें एक चीज जो बड़ा चेंज आया है कि मतलब महिलाओं के लिए भी वो मिल बन सकती हैं। अभी तक बहुत सारे पोस्ट ऐसे थे कि जिसमें वुमेन्स को एंट्री ही नहीं होती थी, खासकर प्रोटेक्शंस जो फोर्स, फोर्स होते हैं, मतलब हमारी जो डिफेंस होती है, लेकिन अब सब जगह वुमेन एंट्री में, वुमेन्स को एंट्री मिल रही है, तो इसमें भी रहेगा।
उसके बाद हम बात करेंगे कि जो हमारा एज क्राइटेरिया है वो क्या होता है। तो एज क्राइटेरिया कांस्टेबल के लिए होता है हमारा 28 से 25 ईयर होता है और ओबीसी के लिए तीन साल का रिलैक्सेशन मिलता है, एससी एसटी के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलता है। उसके बाद एसआई के लिए जो हमारा एज होता है वो होता है हमारा कितना, 20 से 25 ईयर होता है और सेम रिलैक्सेशन मिलता है three years for OBC and five year for SC and ST candidates. तो जो भी बच्चे 25 साल के अंदर रहेंगे, हम ऐसा एक्सपेक्ट मान के कर रहे हैं कि जुलाई में यदि आती है तो एक जुलाई को जो भी बच्चे 25 के नहीं हुए होंगे, मतलब 25 के अंदर रहेंगे, वो इसको भर सकते हैं। और 21 मतलब सॉरी 20 साल उनका मिनिमम एज होना चाहिए। तो मैक्सिमम मैं ऐसे मानती हूँ कि जो बच्चे ग्रेजुएशन करते हैं अपना, मतलब ग्रेजुएट होने के बाद उनको 20 और 21 के बीच में 90% बच्चे ग्रेजुएट होते हैं। उसके बाद हम बात करने वाले हैं कि सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की यदि हम बात करते हैं तो जो एसआई के लिए होती है वो हमारी ग्रेजुएशन होती है कि आपको ग्रेजुएट होना चाहिए और ये कंप्लीट ग्रेजुएशन मांगते हैं। ऐसा नहीं है कि आप थर्ड ईयर में पढ़ रहे हो और आप फॉर्म भर सकते हो, नहीं, कंप्लीट ग्रेजुएशन मांगते हैं। और कांस्टेबल के लिए तो ग्रेजुएशन भी नहीं मांगते, मतलब वो टेंथ प्लस बस मांगते हैं कि आपका टेंथ होना चाहिए, उसके बाद कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद अब ये देखो क्या होता है, ये एक फोर्स वाली जॉब है, तो आपका फिजिकल फिटनेस इस एग्जाम में बहुत मायने रखता है कि आप फिजिकली कितना फिट हो, ये बिल्कुल भी मतलब मत, क्राइटेरिया बहुत ज्यादा है। तो फिजिकल फिटनेस की यदि हम बात करते हैं तो इसमें जो है, अब इसमें भी चेस्ट का भी दो होता है, एक्सपांडेड और अनएक्सपैंडेड, मतलब ये सारी चीजें होती हैं। तो आपको तो बस इतना रखना है, इसको याद रखना है कि आपको, सॉरी चेस्ट अलग चीज है, मैं हाइट की बात करूँगी कि जो हाइट रहेगी वो 165 सेंटीमीटर्स रहेगी आपकी हाइट, और वुमेन्स की जो हाइट रहेगी वो 157 सेंटीमीटर्स रहेगी। एससी एससी कैंडिडेट्स की जो हाइट रहेगी वो 160 सेंटीमीटर रहेगी और जो वुमेन्स की हाइट रहेगी 152 सेंटीमीटर्स रहेगी। ये हमारा हाइट क्राइटेरिया रहता है और ये दोनों के लिए सेम होता है, मतलब कांस्टेबल और एसआई के लिए कुछ भी अलग नहीं है। यहाँ पर हम अपने अगले स्लाइड में ही देख सकते हैं कि जैसे इवेंट है 1600 मीटर्स रेस होगा, 6 मिनट 30 सेकेंड रहेगा, फीमेल्स के लिए एप्लीकेबल नहीं है, नंबर ऑफ चांस आपको जो मिलेगा वो वन ही मिलेगा। 800 मीटर्स रहेगा वो फीमेल्स के लिए रहता है और उनको 4 मिनट में कम करना पड़, मतलब कंप्लीट करना पड़ता है। 1800 मीटर रेस रहेगा जो कि 16 सेकंड में और 18 सेकंड में, ये यहाँ पर ऐसा रहेगा कि मतलब मेल्स को 16 सेकंड में कम करना है, फीमेल्स कंप्लीट करना है, फीमेल्स को 18 सेकंड में करना है। हाई जंप रहता है 1.2 metre, 0.9 metre, long jump 3.65 metre, 2.7 metre, shot put weight 4.5 metres not applicable for womens. That means womens के लिए देखो, एक तो फिजिकल टेस्ट तो as compare to males easy है, आपको रनिंग आदि करनी है।
टाइम का वो नहीं है, सब शॉर्टपुट तो आपको करना ही नहीं है। तो ये सारी चीजें हैं जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है, मतलब सबसे पहले आप एग्जाम दोगे, फिर आपका फिजिकल होगा, डीवी वेरिफिकेशन, मेडिकल, फिर मेरिट बनेगी और एट द एंड आपको ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि exam pattern क्या होगा। तो exam pattern में आपको जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, सिर्फ तीन सेक्शन मिलते हैं। एक आपका मिलेगा जनरल अवेयरनेस सेक्शन, दूसरा मिलेगा अर्थमेटिक, तीसरा मिलेगा आपका जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग। अब क्या होने वाला है, अर्थमेटिक में आपके 35 क्वेश्चन आएंगे 35 मार्क्स के, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में भी आपके 35 क्वेश्चन आएंगे 35 मार्क्स के। तो टोटल यदि आप देखते हो कि मैथ्स रीजनिंग से आपके 70 क्वेश्चन बन रहे हैं और बाकी के जो 50 क्वेश्चन है वो आपके बन रहे हैं जीए और जीएस से, जीए और जीएस से बन रहे हैं। तो 55, 50% से ज्यादा तो जो हमें नंबर स्कोर करने हैं वो मैथ्स और रीजनिंग से करने हैं, सब करते हैं, सबको आता है मैथ्स रीजनिंग। ऐसा तो है नहीं कि बहुत ही कम लोग होंगे जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं और उनसे मैथ्स रीजनिंग ना आए। अब बात आएगी आपका सिलेक्शन प्रोसेस जो होगा ना वो इधर होगा, 50 मार्क्स जो होंगे जीके और जीएस पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है एग्जाम में। और जो टाइम ड्यूरेशन है वो, वो भी करेगा 90 मिनट्स, क्योंकि आपको 120 क्वेश्चंस करने हैं 90 मिनट में, तो थोड़ा सा टफ टास्क तो है ना। तो ये आपका exam pattern रहेगा। उसके बाद एग्जाम की अब एक्सपेक्टेड डेट की बात करते हैं। अब 2020 में होना था, 18 के बाद से क्योंकि अब, अभी तक वैकेंसी आई नहीं है, पैंडेमिक आ गया, पोस्टपोन हो गया, तो जुलाई और अगस्त में हम बिल्कुल इस एग्जाम को एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इसका वो आएगा। और ये बहुत एक्सपेक्टेड नोटिफिकेशन है क्योंकि बहुत रेगुलर वैकेंसीज है। और सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि वुमेन्स के लिए जो चांस मिला है ना, और जो उनके लिए रिजर्वेशन दिया गया है, क्योंकि ऐसा था कि पहले भी वुमेन्स, मतलब वुमेन्स को पुलिस फोर्स में जाती हैं, बट उसमें क्या होता है कि उनको थोड़ा सा ऐसे माना जाता है कि नहीं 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 करना वाला, लेकिन अब तो अलग से रिजर्वेशन दिया जा रहा है और कहीं भी आपको ऐसे नहीं मिल रहा है, आपको हर जगह इक्वालिटी का वो दिए, तो ये तो वुमेन्स के लिए तो बहुत ही अच्छा चांस मिलने वाला है। तो जिनको भी इसकी तैयारी करनी है आप बिल्कुल बहुत अच्छे से तैयारी करो, एग्जाम पर फोकस करो, बहुत अच्छा एग्जाम ये होने वाला है। और 99% मैं श्योर हूँ इसकी जो वैकेंसीज आने वाली है वो जुलाई में होगी, क्योंकि इनका कट ऑफ हमेशा जुलाई रहा है कैलकुलेट करने वाला। थैंक यू वेरी मच, और ऐसे ही मैं आपको नोटिफिकेशन लाने वाली हूँ। Thank you very much.